बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, आज बात करेंगे कि मुल्क में 20 दिन का पेट्रोल है तो पेट्रोल ना मिलने की शिकायत क्यों बढ़ रही है। मुल्क में 20 दिन का पेट्रोल है तो बाज़ शहरों में कुछ पेट्रोल पंप बंद क्यों और कोई फिलिंग स्टेशन खुला भी है तो पेट्रोल डलवाने के लिए तवील कतारों में क्यों लगना पड़ रहा है। ये वो सवाल है जो कई लोगों के जहन में है, जिन्हें डर है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने तक इसकी एक मसनूई किल्लत पैदा की जा सकती है। शायद इसीलिए जैसे एक हजार रुपये का पेट्रोल भरवाना हो वो टैंक फुल रखने की कोशिश में है। उधर वजीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने दो टोक अल्फाज में कहा, ना पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी ना ही ज़ख़ीरा अंदोजी होगी। उनका कहना है कि कर्ज की किस्त की बहाली के लिए हुकूमत के I am F वफ्द से जारी मुज़ाकरात और आलमी मंडी में तेल के निर्ख देखते हुए जो पेट्रोल पंप ज़ख़ीरा अंदोजी करेंगे उनके लाइसेंस मनसूख किए जाएंगे। दूसरी तरफ आपको बताएं कि मुख्तलिफ शहरों में पेट्रोल स्टेशन पर तेल की किल्लत के बाद ओगरा के चीफ सेक्रेटरी पंजाब को ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत जारी की गई। ख्याल रहे गुज़श्ता माह के आखिर में भी हुकूमत ने पेट्रोल की मसनूई किल्लत ख़त्म करने के लिए चंद रोज़ कबल ही तेल की कीमतें बढ़ाने का ऐलान कर दिया था। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि कुछ लोगों का ख्याल है कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ने लगी हैं क्योंकि हमारे मुज़ाकरात इस वक्त I am F के साथ जारी हैं। तेल की कीमत बढ़ाने का कोई प्लान नहीं। कीमतों के हवाले से मुकर्ररा वक्त पर आलमी मंडी में उतार चढ़ाव की मुताबिकत से ऐलान किया जाएगा। वो कहते हैं ना तेल की कीमत बढ़ने लगी है और ना आप ज़ख़ीरा अंदोजी करने वाले हैं। मेरी गुजारिश होगी कि रुक जाएं वरना आपको ही नुकसान होगा। गुज़श्ता रोज भी उन्होंने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा था, I am F से मुज़ाकरात में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का अभी तक कोई ताल्लुक नहीं। आलमी मार्केट में अगर तेल की कीमतों में तब्दीली आई तो पेट्रोल पंप वालों को ऐसा लगता है कि थोड़ा ज़ख़ीरा हुआ तो मुनाफा हासिल हो सकता है। हमारे पास 20 दिन का पेट्रोल और 25 दिन का डीजल अभी मौजूद है। ऑयल मार्केटिंग कंपनी को कहा है कि अगर कोई ज़ख़ीरा अंदोजी करेगा तो हम इसका लाइसेंस मनसूख कर देंगे।